हलो एब्रिवन, वेलकम बेक टू मिथलास्चार्म, कुकिंग एंड टिप्स, तो आज मैं बताने जारी हूँ फूल गोवी के फायदों के बारे में क्रूसिफेरस सबजियां कार्डियो वैस्कुलर डिजेज यानि की हरदय रोगों से बचाव में सहायब होती है क्रूसिफेरस सबजियां ब्रेसी का प्रजादी से संबंधित होती है जिसमें फूल गोवी भी सामील है इसमें कहा गया है कि क्रूसिफेरस सबजियों में प्राकृतिक रोप से आईसो फियो साइनेट्स नामक मालिकूल बाया जाता है यह मालिकूल रिदे को स्वस्त रख सकत है इस लिए कहा जा सकता है कि फूल गोभी खाने के फायदे के लिए लाबकारी हो सकते हैं कि फूल गोभी में बिटामिन के पाया जाता है जो हड्यों को मजबूति दे सकता है साथ ही इसमें कई ऐसे बायो एक्टिव कमपाया जाते हैं जो हड्ड्यों के घंट्व में सुधार करके फ्रेक्चर के जोखिम को कम कर सकते हैं बिटामिन UP का प्रतिदिन 7 फ्रेक्चर के जोखिम को कम कर सकता हैійсьके लिए फूल गोवी के फायदे में फट्डियों को मजबूती देना भी सामिल है। फूल गोवी में अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है और इसका ग्लाइसेमिक लोड भी कम होता है। किसी भूजन का ग्लाइसेमिक लोड एक संख्या होती है जो अनुमान लगाती है कि भूजन खाने के बाद किसी ब्यक्ति के खूण में सूगर का अस्तर कितना बढ़ा है। पुच्च फाइबर और कम ग्लैसेमिक लोड़ वाली सबजियों का अधिक सेवन वजन कम करने में सहाइक हो सकता है फूल गोवी, ग्लोकोज, इंसुलेन, प्रतिक्रियाओं और सरीर में वशा इस्थिती को सुधार कर सकती है और उठ्जा बढ़ा सकती है फूल गोवी में प्रचुर मात्रा में फ्लो नाइट कमपॉंड पाया जाता है जो मानो शरीर पर एंटी इंफ्लेमेटरी प्रभाव दिखा सकता है इसलिए फूल गोवी का अधिक से अधिक फायदा लेना चाहिए तो इससे पूरी तरह पानी में उबालने की जगह हलका कच्चा या भून कर खाना चाहिए फूल गोवी कोलीन का एक अच्छा स्रोथ है और मस्तिस्क विकास में कोलीन की अहम भूमिका होती है इसलिए फूलगोवी खाने के फायदे या दास्त, मनोदसा, मानस्पेसियों पर नियंत्रण मस्तिस्क के विकास और नियोरो ट्रांस्मिटर सिस्टम को सही रखना सामिल है इस सभी स्वस्त मस्तिस्क के लिए जरूरी है बहुत से लोग केलिस्टरॉल के बारे में चिंता करते हैं क्योंकि रख्त में उच करलिस्टरॉल का अस्तर फिर्दय के जोखिम को बढ़ा सकता है वही फूलगोवी के सेवन से केलिस्टरॉल के अस्तर को नियंत्रित रखा जा सकता है फूल गोवी में केलेस्ट्रॉल कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है इसलिए भोजन में फूल गोवी का सेवन केलेस्ट्रॉल के अस्तर को कम करने के लिए प्रेडित करता है फूल को भी खाने के फायदे में यह भी है कि इसके सेवन से पाचन तंतर मजबूत होता है क्योंकि इसमें फाइबर की उच्छ मात्रा पाये जाती है फाइबर पाचन क्रिया को बेहतर बनाने के लिए कई कारे करता है जैसे पाचन तंद्र में भोजन को अच्छी तरह से पजाता है, मल को भारी मात्रा में बनाता है ताकि वो आसानी से बाहर आ सके और आतों के pH को संकलित रखता है इसलिए कहा जा सकता है कि फूल गोवी का सेवन शरीर में फाइबर की पूर्ति करके पाचन तंद्र को स्वस्त बनाता है फूल गोवी में कोलीन मौजूद होता है, अगर इसे उचित मात्रा में लिया जाये तो यह लिवर वो किड़नी की संक्रमण आदी समस्याओं से बचा सकता है गुर्दे की पत्थरी या गुर्दे की बीमारी में फूल गोवी से बचने के लिए पहते हैं क्योंकि इसमें इवरिकेशिव ज्यादा होता है इसलिए बेहतर ही होगा कि अगर किसी को लिवर या किड़नी से जुड़ी कोई समस्या है तो डाक्टर की सला से ही फूल गोवी का सेवन करें तो आई होब कि आप सभी को फूल गोवी के बारे में दी हुई जानकारी अच्छी लगेगी और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें अगर जो आज पहली बार बिजट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी जो भी निव वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे प